नमस्कार प्राइम टीवी में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ शक्रा मैं रोतरा शुरुआत करते हैं उत्तरप्रदेश खबरों की हमारे संबदत अप्रदीव गुपना ने विधान सभा भिनिका की विधाय का इंद्रानी वर्मा सिखा सबाचीत की है आई आपको सुनाते हैं क्या कुछ कहाँ इंद्रानी वर्मा ने मैं पूरे जंता का विधायक नहीं। कि मैंने कि आपना दिया है मैंने किसी का लिया नहीं है जिस तरीके से हमारे योगी जी और दामन पाक साप उसी तरीके से उसकड़ी में इस सिपाही का भी एक दामन पूरी तरीके से गंगाजल की तरीके से पवित्र है कोई भरश्का चार कोई लेंदेन का आरोप मेरे उपर नहीं लगा सकता है कहेंगे किया जनता के बीश में मैंने यूपी विधास अचनाव में भाजपा गटबंधन को मिली प्रचंड जीत के बाद सहीयोगी दल निशात पार्टी के रास्ट्रे अध्याक्षिय संजय निशात ने आज प्रेस कॉनफरेंस कर बीजेपी गटबंधन को जनता समिले अपार समर्थन के लिए अभार प्रकट कि साथ ही खड़ा के नव निर्वाजित विधायक विवेक अनंद पांडी से प्राइम टीवी की टीम ने खास बाचित की है आई आपको सुनाते हैं कंपेनिंग करके हंडेट परसेंट इस्टाइप डेट दिया है तो बड़े भाई है वो निश्चित रूप से राम ने निशाद राज को गले लगाया तो दुनिया में सांती आई थी विदेप्राप्तिवा रामान का राज खतम हुआ था राम राज आया था भात्ति पार् राजियों में सरकार बनाते हुए दिख रही है वहीं अगर उत्रप्रदेश की बात करें तो भाजपा की गठ बंदन के हिस्सा रही निशाद पाटी से खड़ा के नव निर्वाचित विधायक वीवेकानन पांडे जी हमारे साथ हैं सबसे पहले आपका प्राइम टीवी मे बहुत-बहुत स्वागत और आपको बहुत-बहुत हार्दिक बधाई की आप इस बार विधायक बन के आए हैं खड़ा से क्या संदेश देंगे खड़ा की जनता को खड़ा की जनता का सिरबाद मुझे पराप्थ हुआ है और जिस उमीद और विश्वास के साथ पाल्टी ने मुझे वरुसा करके वो मिद्वार मनाया कर फिछ वंधन का और जिस वरुसा के साथ खड़ा विधांसभाग기 जननता ने मुझे अपार अशिरवाद दिया लबग 41,500 कुछ ओटों से मैं बिजेश स्री प्राप्त किया, निश्य तुरुप से 90,000 के आकड़े को मैं पास पहुचा हूँ जी पोट का, जो असिरबाद मुझे मिला, उस असिरबाद को, मैं एक एक असिरबाद जो मैं खड़ा विदांसवाग जनता दी है, मैं उस जी परकार खड़ा विदांसवाग की जनता मुझे आपारा सिरबाद दिया है, उसी परकार खड़ा विदांसवाग की हर एक विक्त के लिए मैं खड़ा मिलूंगा, पहले बेटा बनके मैं पहले चुनवाग भी बनके लड़ा और बेटा भाई के रूप में रहूँगा, बिदायक तो मैं विदांसवाग में रहूँगा, खड़ा विदांसवाग की जनता के बीच भाई और बेटा बनके रहूँगा, अगर बात की जाए खड़ा की प्रमुक्स समस्याों की, पिछली सरकार में काम किया गया होगा, अगर प्रमुक्ता से बात की जाए, तो क्या ऐसी समस्या है जिसको आप सबसे पहले वहां निदान दिलाएंगे जनता को खासकर वहां जल जमा और यह बार्स प्रबंदन को लिए के बार्ड प्रबंदन में हमारा कुसल प्रबंदन और प्रदेश के जल सक्ति मंतरी मानी महिंदर सिंग के नित्युत में जल प्रबंदन ब अगर उनके पास आता है जिनके पास विवाब कुना जाता है एक बार से रेटेड एक समस्या है जिसको नवतार बंदे पे उसको मेरी प्रात्मिक्ता में पहले उसको सर पर्थम जबी मुझे उसर मिलेगा पहले काम वहां से सुलात करूंगा तो हमारे साथ थे खड़ा से नौ निर्वाचित विधायक निसाद पार्टी के विवेकनन पांडे जिनका साफ तौर पे कहना है कि मैं बेटा के तौर पे काम कुआ है और नेता के तौर पे नहीं और इनी सब चीजों को देखते हुए मैं जो स्थित्व की समस्या है उस पे हर एक प्रियास करके काम करूँगा कैमर मैं नीवच के साथ विभांसू प्राइम टीवी लखना हूँ खबर राइबरेली से है जहां अध्यक्ष और राजविदिक सेवा प्राधिकरण के निर्देशक से राइबरेली के दिवानी न्यायाले लोक अदालत का आयोजन किया गया जिसका शुभारम जिनपत के न्यायाधी श्री अब्दुल शाहिद ने दी प्रज्वलित करके किय इस दौरान नियायाले में जनपत के सभी प्रशासनिक और राजस्व अधिकारी भी मौजूद रहे गाजियाबाद के मुराद नगर्थाना इलाके में एक समुदाई विशेश के खिलाफ आपतिजनक बयान देने का वीडियो सोशल मीडिया पर वारल हो रहा है वही गाजियाबाद पुलिस ने वारल वीडियो का संग्यान लेते हुए हिंदू युवा वाहिनी के जिलाद्यक्ष आयूश त्यागी काकड़ा के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है आईटी एक्ट और अन्य गंबीर धाराओं में मुकदमा दर्ज किया गया है पुलिस की तरफ से सोता संग्यान लेते हुए एक मुकदमा धाना मुराद नगर पे आउशिक धाराओं में पंजिकत करादी आ गया है और इसमें अग्रिम विधानिक कावई प्रस्लित है और इस तरह की जो भी बाते हैं सो आट बिदाडने जो भी चीज़े हैं वो बटाश नहीं की जाएंगी और उन पे लगाताब सबसे सब्सक्त और आउशिक करवाई की थाएगी खबर मतरा से है जहाँ प्राइवेट वाहन से फणीचर ले जाते वक्त हाई टेंशन लाइट की चपेट में चार मासूम आ गए वहीं आननफानन में चारो को अस्पताल पहुचा आये गया वहीं एक की हालत गंभीर बताई जो रही है आगरा रेफर कर दिया गया है उसे बता दे कि जिला प्राथविक संग के अध्यक्ष राजेश कुमार ने बताया कि गाड़ी वाले की लापरवाही से यहाद्सा प्राइमरी ब्रेंच आई थी गाड़ी वर गया है यहाद्सा में बंद हो गई यह बच्चे खेल रहा था वहाँ पर तो आया बोले के अध्यका लगा तो तो यह बच्चा लगाने लगा और तीन बच्चे और हैं और चार छे थे पर बूता एक तम हट गई करंटा से यह च यह बच्चों की हालत खराब है यह बच्चों की तीनों विधान सबसीटों पर एक बार फेर भारते जंता पार्टी के तीनों प्रत्याशियों ने बाजी मारते हुए अपने प्रतिद्वन्दी को बड़े अंतराल से हराया है तीनों की जीत के बाद से ही मीजेबी कारे करताओं और समर्थकों में खासा उत्सहा दिखा जा रहा हैं सभी ने एक दूसरे को मिठाई खिला कर बधाई दी वही प्रधान प्रतिद्वी दिलीप कश्यप ने अपनी पूरी ग्राम पंचयत में लड़ू बाटकर खुश्य मनाई इस दौरान अजय पाल कश्यप चंदगी राम रजनीश दाता राम पवन कुमार जितेंद्र अवनीश पाल राम पाल कठेरिया समेत कई लोग प्रतिद्वी दिलीप कश्यप आज बाती है जनता पार्टी ने कन्यों जिला की तीनों सीटे पर विजय पाई है हम लोगों ने आज हो एक खटे होकर हम सब लोगों ने मिठाई बाटी हुई है और होली का होली मनाई हुई है सरकार ने भले ही बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ का नारा दिया हो लेकिन सरकार की इस मंच्या के बावजूद बेटियां घर से निकलने बाहर तक अभी सुरक्षित महसूस नहीं कर रही है पूरा मामला कानपूर के कल्यानपूर कलाका है जोहाँ पर एक तरफा प्रेम में पागल एक मंचला युवक ने बारवी चात्र की चात्र को धमकी दे दी जिसके पीछे वो कई दिनों से पड़ा था आसुबा चात्रा जब कोचिंग से घर वापस आ रही थी तब युवक ने अपने साथियों के साथ उसको रोक कर छेड़ चार करने लगा और दोस्ती इदना करने पर तेजाब फेक कर चेहरा बिगारने की धमकी दे दी पुलिस ने आहरोपी मंचले पर मुकदमा दर्ज कर लिया है प्रिशान कर रहे थे एक तो है कि उसको जानती हूं उसके पैर तूटा हुआ है और वह क्या तेरे उसका राविंदर राठा नाम है और दो तीन को मैं नहीं जानती हूं लेकिन उसका चाहरा देखूंग तो पैचान जाओंगी थाना कल्याणपूर पर आज एक आविदिका कर लेंगे और इसमें कड़ी से कड़ी विदिक कारवाई की जाएगी मत्रा में लटमार होली बड़े ही उत्सहा और उमंग के साथ खेली गई वहीं गोपियों ने नंदगाओ के कृष्ण रूपी हुरियारों पर जम कर लाठियां बरसाई मतादे अबीर गुलाल और लाठियों से खेली गई होली का आनंद देश विदेश से कोने कोने से आए श्रद्धालों ने जम कर मजालिया बढ़ा हुआ है। यहां बहुत अच्छी ओली मेरी यहां पर पहली है। मैं बहुत अच्छा मैसुस कर रही हुँ रादारानी यहां पर मेरा पहला चांस अई ओली खेल लेगा। अलिगड में रफ्तार का कहर देखने को मिला है जो हाँ अपने गाउं से टपल पैदल बाजार समान लेने के लिए आय युवको को ग्यात वाहन ने टकर मार दी जिसमें एक बच्चे की मौके पर ही मौत हो गई और दूसरा अगम भी रूप से घायल हो गया है वही ग्राम प्रधान आदंपुर को लगी ग्राम प्रधान ने इसकी सूचना टपल पुलिस को चपल पुलिस को दी आननफानन में मौके पर पहुचकर शोग को पोस्ट मौटम के लिए भीजा किया है और मामले की जाच में पुलिस जुट गई है पुलिस मौके पर पुलिस पहुची ती जब पुलिस पहुची थी सर हमारे गाओं का एक लड़का जिसका नाम नीरज है सनौप सोधान सीं गाओं से किसी घरेलू सामान के लिए टपल पैदल जा रहे थे तो उसके साथ एक लड़का और था मोहन सनौप रामपाल किसी अग्यात वहन ने उनको टक्कर मार दी जिसके कारण उसकी डेथ हो गई खबर और आया से है जहां नर्सों ने प्रसफ के वाद नवजात की पिटाई की जिससे नवजात की मौत हो गई नवजात की माता पिता ने पुलिस को सूचना देते हुए अस्पताल प्रशासन पर गंबीर आरोप लगाए हैं वहीं सीमो अर्चना शुर्वास्तव ने दोशी अस्पताल वालों के खिलाफ जांच के आदेश दिये और दोशियों के खिलाफ सब्सक्त कारवाई की बात कही है कर दोशी जानकारी में आया तो है कि यह साथ महीने का बच्चा था जिसकी वहां पे सब्सक्ता रहा हुँ अब है कि अब जानकार रहा रहे हुँ और अर एकाम लेगं है उसकी जानका करां करानत इक हांकि यह अस्पताल चला रश्टेशन है तो यह सेटा प्रशन लिगें शिर्शर की पर च्ड़ें कर था है फरुखबाद में धाना कमाल गंज पुलिस का नया कारनामा सामने आया है धाना पुलिस पर महिला को घर में घुस कर परिशान करने का आरोप लगाया है धाना पुलिस की प्रतार्णा से परिशान होकर महिला ने परीजनों से कमाल गंज C.S.C. में भरती कराया है इन दिनों पडोसी से दीवार तोड़ने को लेकर विवाद पीडित पक्ष का पुलिस पर एक पक्षिय कारिवाई करने का आरोप लगाये गया है वहीं पीडिता की सास्क पुलिस पर घर में घुसकर ये मामला सामने आया है उत्तरप्रदेशी खबरों में फिलहाल इतना ही तमाम खबरों के लिए देखते रहे है प्राइम टीवी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार